हेले दोस्तो कैसे हो आप सब मैं हूँ आपका दोसмен राशिस खान और आप देख रहे हैं खान यूटूब यूटूब चैनल दोस्तो इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ कि जो गाउं में इट कैसे बनाए जाती है आप मेरे पिछे देख रहे हैं यह सारी इट बनी हुई लगी हुई है तो गाओं की लोग इन्हें हाथों से कैसे बनाते हैं मैं इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ तो आईए वीडियो शुरू करते हैं यहाँ पर आप लोग देखिए कि इट बनाने के लिए मिट्टी को तयार किया जा रहा है यहाँ पर तो इसको भी बनाने में काफी मेनत लगती है यहां पर आप लोग देखिए इट बनाए जा रही है और इस मिट्टी को अच्छे से त्यार कर लिया गए है और यह आप लोग देख रहे हैं जो लकडी का बॉक्स है यह नाप कर इस साचे को बनाए जाता है इससे इट एक साइज की बनती है और इसके अंदर जिस नाम की इट होती है वो नाम इसके अंदर लिखा होता है तो यह इट सूपर नाम की है तो इसके अंदर सूपर लिखा हुआ है तो देख सकते हैं किस तरीके से इट बनाए जा रही है यह देखिए इसमें सूपर लिखा हुआ है और यह जो मिट्टी है इसको बनाने में बहुत महनत लगती है यह पहली बहुत ही पत्थरीली मिट्टी होती है फिर इसको बाद इसको पानी में भूआ जाता है और इसको पैरों से रोंद कर इस मिट्टी को इट बनाने के काबिल बना जाता है तो इसके लिए बहुत ही महनत पड़ती है और इट बनाने में भी काफी महनत होती है आप लोग देख सकते हैं कि कितनी महनत से इट बनाये जा रही है अगर जरा से भी चूखवी तो इट खराब हो जाती है यहां पर देखिए सारी इट बने हुई लगी हुई है और सबसे बड़ी बात यह आप नीचे देख सकते हैं यह सारी इट खराब हो चुकी है बारिश के वज़े से अगर जरा से भी बारिश हो जाती है और इन पर जरा भी बूंद पड़ गई तो इट खराब हो जाती है आप देख सकते हैं यहां पर बहुत सारी इट खराब पड़ी हुई है क्योंकि इन्होंने जो इट बनाई थी और बारिश हो गई तो उस वज़े से यह सारी इट फूल गई तो अब यह किसी काम के नहीं रही इनको फिर से बनाया जाएगा यह देखिए इस इट अच्छी बनी ह पड़ी हुई है और साइड में जो पड़ी हुई है वो सारी बारिस के वज़े से फूल गई है खराब हो गई है वह उनको फिट से बनाया जाएगा यह आप लोग देखिए इनका घर है जहां पर यह लोग रहते हैं यह काफी दूर से आते हैं कुछ लोग बिहार से आते हैं कुछ लोग बंगाल से आते हैं और यहां पर रहेकर इट बनाते हैं और यह लोग इस घर में रहते हैं देखिए अपना भिगार इटों से बनाकर टीम डाल कर उसमें रहते हैं उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीस हमारे चैनल खान यूटूबर को सस्ट्रैब कर दें मिलते हैं आपको अगली वीडियो में तब तक अपना खया लगिए